बहुत सारे गीजर्स को खरीद कर उनको टेस्ट करने के बाद आपको ये वीडियो बनाकर दे रहा हूं, जिसमें आपको बताऊंगा top five best instant geysers के बारे में। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। आप सबको भगवान बहुत खुश रखे। दोस्तों, अगर आप अपने लिए एक अच्छा गीजर खरीदना चाहते हो तो इस वीडियो में आपको जरूर मिल जाएगा, क्योंकि आप सब जानते हो कि हमने बहुत सारे गीजर्स को खरीदा, उनको टेस्ट किया, उनको इनसाइड व्यू तक आपको दिखाया कि कौन सी कंपनी क्या क्वालिटी मेंटेन करती है अपने गीजर के अंदर। तो यानी कि सब कुछ करने के बाद मैं आपको बता रहा हूं top five best instant geysers के बारे में। आपको अगर सस्ता गीजर खरीदना है तो भी मैं बताऊंगा, महंगा गीजर खरीदना है तो भी इस वीडियो में मैं बताऊंगा, लेकिन क्वालिटी वाइज, परफॉर्मेंस वाइज सभी के सभी टॉप नॉच पर होंगे। तो बिना टाइम खराब किए चलते हैं पहले गीजर की तरफ। Top five best instant geysers की शुरुआत करते हैं सबसे कम कीमत वाले गीजर से। लेकिन दोस्तों, यहां पर आप बिल्कुल भी मत समझिएगा कि कम कीमत वाला गीजर बेकार है, क्योंकि जितने भी गीजर मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं वो सभी के सभी परफॉर्मेंस वाइज टॉप नॉच पर हैं और क्वालिटी भी उनकी बहुत अच्छी है। अब प्राइस तो ब्रांड तय करता है, कोई कम करता है, कोई ज्यादा करता है, लेकिन आपके बजट में जो फिट हो जाए वो आप ले लीजिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले गीजर से, जो आपको सबसे सस्ता मिलने वाला है, और वो है एओ स्मिथ का गीजर। दोस्तों, एओ स्मिथ गीजर्स के दुनिया में एक बहुत बड़ा नाम है और बहुत अच्छे गीजर्स इनके होते हैं। हमने भी टेस्ट किए हैं इनके गीजर्स और आपने देखा होगा, अगर उन वीडियोस को देखा है तो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस ये प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों एओ स्मिथ का अगर आप कोई इंस्टेंट गीजर खरीदना चाहते हैं तो आप EWS मॉडल खरीद सकते हैं और EWS plus भी एक इनका मॉडल आ चुका है। इन दोनों ही मॉडल्स में से आप कोई भी खरीद सकते हैं। इन दोनों ही मॉडल्स को हमने टेस्ट किया है और रिव्यू किया हुआ है। तो यहाँ पर फीचर्स की अगर मैं बात करूं तो इन दोनों मॉडल्स में बिल्कुल सेम फीचर्स आपको मिलने वाले हैं। एट बार प्रेशर यहाँ पर आपको मिलता है इंस्टेंट गीजर में। ये एक बहुत बड़ी चीज हो जाती है। अगर आपके यहाँ पर बहुत ज्यादा प्रेशर से पानी आता है तो आप एओ स्मिथ का ये गीजर खरीद सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों एक और बहुत अच्छी चीज है कि टू एम एम का थिक स्टील का यहाँ पर इनर टैंक आपको मिलता है, यानी कि काफी मजबूत यहाँ पर इनर टैंक आपको मिल रहा है, तभी तो वो एट बार प्रेशर को हैंडल करता है। तो ऐसे में इसको आप जरूर कंसीडर कीजिए। और अगर आपके यहाँ पर खारा पानी आता है, बहुत सारे लोग हैं जो खारा पानी से परेशान रहते हैं, तो यहाँ पर अगर आपके यहाँ पर खारा पानी आता है तो एओ स्मिथ का ये गीजर आप आंख बंद करके खरीद लीजिए, क्योंकि इस गीजर में आपको कोटिंग मिलती है इनर टैंक के अंदर भी और इसके हीटिंग एलिमेंट के ऊपर भी। ब्लू डायमंड कोटिंग ये बोलते हैं, जिसको ग्लास लाइन कोटिंग भी हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर इस गीजर को आप जरूर खरीद सकते हैं और ये बहुत कॉम्पैक्ट साइज में आपको मिलेगा, इजीली कहीं भी फिट हो जाता है और लुक बहुत ही अच्छी है दोनों ही टाइप के गीजर्स की। आपको जो भी लुक अच्छा लगे वो आप खरीद सकते हैं। अच्छा, सिमिलैरिटी तो इतनी है कि इनका प्राइस भी बिल्कुल सेम है, वो भी लगभग तीन हजार के आसपास हमने खरीदा था और वो भी, लेकिन अभी बहुत अच्छा टाइम है इसको खरीदने का क्योंकि सेल के दौरान इसके ऊपर काफी अच्छा ऑफर आया हुआ है। तो ये गीजर आपको काफी कम के ऊपर मिल जाएगा अमेज़न के ऊपर। तो करंट प्राइस जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस पर क्लिक कीजिए और चेक कीजिए अभी क्या प्राइस चल रहा है। उससे पहले आपको ये बताऊं कि इसके ऊपर आपको मिलती है पांच साल की वारंटी और दो साल की वारंटी मिलेगी ओवरऑल प्रोडक्ट के ऊपर। और यहाँ पर दोस्तों एओ स्मिथ की तरफ से आपको फ्री इंस्टॉलेशन ऑफर की जाती है, लेकिन उसके अंदर कनेक्टिंग पाइप्स इंक्लूड नहीं होते हैं। तो अगर आप कम कीमत पर एक अच्छा गीजर खरीदना चाहते हैं तो एओ स्मिथ के इस गीजर को जरूर कंसीडर कर सकते हैं। एओ स्मिथ के बाद अब बात करते हैं एक और बेस्ट इंस्टेंट गीजर की, and this is Venus. Venus का प्राइमस मॉडल है, तीन लीटर कैपेसिटी में तीन किलो वाट के हीटिंग एलिमेंट के साथ आता है। यहां पर दोस्तों एओ स्मिथ के गीजर की तरह इस गीजर में भी आपको ग्लास लाइन कोटिंग मिलती है, तो यानी कि खारा पानी अगर आपके यहां पर आ रहा है तो इस गीजर को आप खरीद सकते हो। यहां पर एट बार प्रेशर का भी सपोर्ट है, लेकिन एओ स्मिथ के गीजर से एक स्टेप ऊपर चला जाता है ये गीजर, क्योंकि इसके अंदर पफ इंसुलेशन भी मिलती है जो कि एओ स्मिथ के गीजर के अंदर नहीं है। और ये चीज आप उसके इनसाइड व्यू वाले वीडियो में देख सकते हो, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो यहां पर दोस्तों वीनस का जो ये गीजर है ये थोड़ा सा आपको महंगा पड़ेगा एओ स्मिथ वाले से, ये लगभग तीन हजार दो सौ रुपए के आसपास कॉस्ट करेगा आपको, लेकिन ऑफर वगैरह लगाकर आपको सेल के दौरान काफी कम में ये मिल जाएगा। तो करंट प्राइस जो इसका चल रहा है उसको चेक करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में विजिट कीजिए, आपको वहां पर इसका करंट प्राइस मिलेगा। दो साल की वारंटी है ओवरऑल प्रोडक्ट के ऊपर, पांच साल की वारंटी है इसके इनर टैंक के ऊपर। और यकीन मानिए ये बहुत अच्छा गीजर है। अगर आप कोई अच्छा गीजर खरीदना चाहते हैं खारे पानी के लिए तो एओ स्मिथ ले सकते हैं, अगर बजट कम है। अगर बजट थोड़ा सा ज्यादा है तो वीनस का ये मॉडल परचेज कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर हमने रखा है हैवल्स का इंस्टेनियो थ्री लीटर थ्री किलो वाट में आने वाला इंस्टेंट Water Heater। अगर आपको एक बहुत बेहतरीन गीजर चाहिए तो आप हैवल्स का ये गीजर कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि इस गीजर की क्वालिटी परफॉर्मेंस टॉप नॉच है। यहां पर दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि इस गीजर को हमने खरीदा, टेस्ट किया और बहुत अच्छे रिजल्ट्स हमें मिले हैं हैवल्स के इस गीजर से। इस गीजर के ऊपर भी आपको दो साल की वारंटी मिलती है और पांच साल की वारंटी इसके इनर टैंक के ऊपर मिलती है। और यहाँ पर एक चीज बहुत अच्छी है और वो है इसके बॉक्स के अंदर ही आपको मिल जाते हैं दो कनेक्टिंग पाइप, तो आपको इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है, पैसे खर्चने की जरूरत नहीं है, बॉक्स के अंदर ही आपको मिलते हैं पाइप। तो ये एक अच्छी चीज है। कॉपर का हीटिंग एलिमेंट आपको इसके अंदर मिलेगा। क्वालिटी क्या है उसकी इनसाइड व्यू वाला वीडियो आप देखिए, सब कुछ पता लग जाएगा।
और अगर आप यकीन माने तो बहुत अच्छी क्वालिटी को मेंटेन किया है हैवेल्स ने इस गीजर के अंदर। स्टेनलेस स्टील का इनर टैंक है, उसकी क्वालिटी भी काफी अच्छी है। अच्छा, इसकी हीटिंग एफिशिएंसी भी काफी अच्छी है। लुक ड्यूल कलर में आता है और कलर चेंजिंग एलईडी लाइट इसकी लुक को और भी ज्यादा एनहेंस कर देती है। तो ऐसे में कोई दिक्कत नहीं है इस गीजर में, आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन यहां पर एक चीज है जो मैं बताना चाहूंगा कि यहां पर ग्लास लाइन कोटिंग आपको नहीं मिलती है, ना ही हीटिंग एलिमेंट के ऊपर ना ही टैंक में। लेकिन टैंक में जरूरत भी नहीं है क्योंकि इसका टैंक 304 ग्रेड के स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। लेकिन हीटिंग एलिमेंट के ऊपर भी यहाँ पर कोई कोटिंग नहीं है, ये चीज मैं आपको पहले ही क्लियर कर देता हूं। प्राइस की बात करें तो हैवेल्स का इंस्टैनियो गीजर जो 3 लीटर कैपेसिटी में आता है, 3 किलो वाट के लोड पर चलता है, वो गीजर आपको लगभग 3500 रुपए के आसपास कॉस्ट करता है। लेकिन सेल के दौरान इसमें कुछ डिस्काउंट मिल रहा है, जिसके तहत आपको ये गीजर दो ढाई सौ रुपए सस्ता मिल सकता है अगर आप कार्ड वगैरह अप्लाई कर लेते हो। लेकिन अगर आपको एक अच्छी क्वालिटी वाला, अच्छी परफॉर्मेंस देने वाला गीजर खरीदना है तो हैवेल्स का ये गीजर आप जरूर खरीदिए और कनेक्टिंग पाइप भी आपको मिल रहे हैं तो काफी बेनिफिट आपको होने वाला है। तीन गीजर्स के बारे में मैं आपको बता चुका हूं, अब बचे हैं दो गीजर जिनको हमने टॉप पर रखा है। उनको टॉप पर रखने का कारण क्या है? उनको टॉप पर रखने का कारण यह है कि वो दोनों में अलग-अलग खूबियां हैं और वो खूबियां उनको एक दूसरे से बेहतर बनाती हैं। बट स्टिल हमने उनको एक या दो नंबर पर रखा है। लेकिन दोस्तों इसमें कोई भी रैंकिंग आप मत समझिएगा, इनमें से आप कोई भी गीजर खरीद सकते हो अगर आपको समझ आता है तो, क्योंकि दोनों ही अपनी अपनी जगह पर नंबर एक पर हैं। तो यहां पर सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा बजाज के गीजर के बारे में। बजाज का गीजर 3 लीटर कैपेसिटी में 3 किलो वाट लोड के साथ आता है, बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है, एरोनो करके इसका मॉडल नंबर है। इसको हमने खरीदा, टेस्ट किया, रिव्यू किया, बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस हमें मिली है बजाज के इस वाटर हीटर से। इसमें एक खास चीज है और वो है इसका हीटिंग एलिमेंट। इसके हीटिंग एलिमेंट के ऊपर बजाज की तरफ से 6 साल की वारंटी दी जाती है। अब उसकी वजह क्या है, उसके ऊपर एक नॉन स्टिक कोटिंग की गई है, यानी कि शोरा उसके ऊपर नहीं जमेगा, खार नहीं जमेगी। अगर आपके यहाँ पर हार्ड वाटर आता है तो आप बजाज के इस गीजर को जरूर कंसीडर कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर इस गीजर को खरीदने का एक और भी कारण है और वो है पीस ऑफ माइंड। अगर आप चाहते हैं कि बस गीजर लगा दिया, आप टेंशन फ्री रहें, तो 6 साल की छुट्टी है इस गीजर को लगाने के बाद, क्योंकि कंपनी 6 साल की वारंटी दे रही है इसके हीटिंग एलिमेंट के ऊपर, जिसके ऊपर नॉन स्टिक कोटिंग करके देती है। ब्लैक कलर का हीटिंग एलिमेंट इसके अंदर है, अगर आपने देखना है तो आप इनसाइड व्यू वाला वीडियो देख सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर कंपनी की तरफ से एक और बेनिफिट दिया जाता है और वो है फ्री इंस्टॉलेशन, जो बॉक्स के ऊपर मेंशन है। अब यहाँ पर दोस्तों एक और बात मैं बता दूं आपको यहाँ पर कि इसका जो ओवरऑल प्रोडक्ट वारंटी है वो भी चार साल का है। बाकी गीजर्स में आपको दो या तीन साल का मिलेगा, लेकिन बजाज वाले अपने थर्मोस्टेट या फिर हीटिंग एलिमेंट और इनर टैंक के अलावा जो भी सामान लगा है उसके अंदर उस सब के ऊपर चार साल की वारंटी देते हैं, जिसमें थर्मोस्टेट भी शामिल है। और इनर टैंक के ऊपर जैसे बाकी पांच साल की देते हैं, ये भी पांच साल की दे रहे हैं। और 304 ग्रेड का एसएस का इसमें भी आपको मिलेगा इनर टैंक। तो क्वालिटी बहुत अच्छी है, परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। प्राइस के ऊपर यहां पर अगर बात करें तो प्राइस यहां पर काफी अच्छा है, तीन हजार आठ सौ रुपए के आसपास प्राइस है, लेकिन सेल के दौरान आप कुछ डिस्काउंट ले सकते हैं और कुछ कूपन्स वगैरह लगाकर इसको आप दो या तीन सौ रुपए सस्ता भी खरीद सकते हैं। तो ऐसे में इस गीजर को आप जरूर कंसीडर कीजिए। कलर चेंजिंग एलईडी लाइट के साथ आता है, सभी तरह के सेफ्टी फीचर्स इसमें भी हैं और बाकी जो पहले बताए हैं उनमें भी हैं। तो यहाँ पर आप इस गीजर को जरूर कंसीडर कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक और बात बताना चाहूंगा, अगर आपको बजाज का सस्ता गीजर खरीदना है लेकिन परफॉर्मेंस के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं चाहिए तो आप स्प्लेंडोरा मॉडल भी खरीद सकते हैं, जिसका भी हमने रिव्यू किया हुआ है अपने चैनल के ऊपर। बहुत बेहतरीन परफॉर्मेंस वो भी प्रोवाइड करता है। तो ऐसे में आप इन दोनों में से कोई भी गीजर खरीद सकते हैं, बट मैं आपको कहूंगा कि बजाज का ये लेटेस्ट वाला एरोनो जो मॉडल है ये आप कंसीडर करें, क्योंकि इसमें आपको छह साल की वारंटी मिलती है और ये काफी अच्छी चीज है। अब बात करते हैं लास्ट गीजर की, और वो है दोस्तों रेकोल्ड का गीजर। रेकोल्ड का आप अगर कोई इंस्टेंट गीजर खरीदना चाहते हैं तो मैं आपको कहूंगा कि Racold Altro i plus आप खरीदिए, जिसमें आपको टेम्परेचर कंट्रोलिंग के लिए भी फीचर मिल जाता है। इस गीजर को हमने खरीदा है, टेस्ट किया है, आप वीडियोस देख सकते हैं हमारे चैनल के ऊपर अवेलेबल हैं। यकीन मानिए बहुत बेहतरीन इसकी परफॉर्मेंस है, बहुत बेहतरीन इसकी क्वालिटी है। और जो इसका ये यूनिक फीचर है ना, ये आपको किसी भी इंस्टेंट गीजर में इजीली नहीं मिलता है। टेम्परेचर कंट्रोलिंग का इसमें आपको नॉब मिल जाता है, और टेम्परेचर कंट्रोलिंग का जो इसका नॉब है, मतलब इससे आप इसको किचन में भी यूज कर सकते हो, बाथरूम में भी लगा सकते हो, कहीं भी यूज कर सकते हो। और इसमें मतलब सेफ्टी के मद्देनजर ये चीज मुझे बहुत अच्छी लगी। कई बार क्या होता है कि बहुत ज्यादा गर्म पानी हमारे हाथ को जला सकता है, तो ऐसे में ये चीज इसमें आप खुद से कंट्रोल कर सकते हो कि ये कितने टेम्परेचर से पानी देगा। और यहाँ पर दो मोड है कंपनी की तरफ से, बट वो फ्री है नॉब, आप उसको अपने हिसाब से कहीं भी सेट करके चला सकते हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो भी बियरेबल टेम्परेचर हो या फिर जिस टेम्परेचर पर आपको पानी चाहिए हो वो आप यहां से ले सकते हैं। उसके बाद अब बात करें दोस्तों, यहां पर आपको एक और बेनिफिट मिलता है और वो है कंपनी की तरफ से फ्री इंस्टॉलेशन है इस मॉडल के ऊपर, और जो कनेक्टिंग पाइप्स हैं वो भी आपको फ्री में प्रोवाइड किए जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों काफी बेनिफिट आपको मिलने वाले हैं रेकोल्ड के इस गीजर से, और इसका लुक भी काफी यूनिक है, सबसे अलग है, ड्यूल कलर में आता है, तो मतलब काफी अच्छा ये गीजर है। उसके बाद दोस्तों इसके प्राइस की अगर मैं बात कर लूं तो प्राइस भी इसका काफी अच्छा है।
बजाज का जो एरोनो मॉडल है उससे स्लाइटली थोड़ा सा ये महंगा जरूर है, लेकिन इसमें जो टेम्परेचर कंट्रोलिंग वाला फीचर है वो इसको कुछ अलग ही बना देता है। प्राइस यहाँ पर लगभग लगभग चार हजार रुपए के आसपास ये कॉस्ट करता है, लेकिन जब आपको फ्री इंस्टॉलेशन मिलती है, कनेक्टिंग पाइप साथ में मिल जाते हैं, तो मुझे लगता है कि ये जस्टिफाइड लगता है और टेम्परेचर कंट्रोलिंग का फीचर भी तो मिल जाता है। और दोस्तों रिपब्लिक डे सेल के दौरान इसके ऊपर आपको कुछ डिस्काउंट भी जरूर मिलेगा। तो ऐसे में आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करें, इसका करंट प्राइस चेक करें और अगर आपको एक बेहतरीन गीजर खरीदना है जो क्वालिटी वाइज भी अच्छा हो, परफॉर्मेंस वाइज भी अच्छा हो, सेफ्टी के फीचर्स वाइज भी अच्छा हो, तो रेकोल्ड का ये गीजर आप जरूर खरीद सकते हैं। रेकोल्ड की तरफ से अपने इस गीजर के ऊपर दो साल की वारंटी ओवरऑल दी जाती है और पांच साल की वारंटी दी जाती है इसके इनर टैंक के ऊपर। इसका भी अगर आप इनसाइड व्यू देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के ऊपर जाइए, विजिट कीजिए, आपको वीडियोस मिल जाएंगी। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं ताकि आपको समझ आए कि कौन से गीजर का क्या क्वालिटी है, क्या सामान लगाया है कंपनी ने, वो सारी चीजें आपको दिख जाएंगी। इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कीजिए क्योंकि उसमें बाय लिंक भी है और बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक भी दिए हुए हैं। तो ऐसे में दोस्तों ये थे वो पांच गीजर जो मैंने आपको रेकमेंड किए हैं 2024 में। अगर आप एक अच्छा गीजर खरीदना चाहते हो किचन यूज के लिए या फिर रनिंग हॉट वाटर सप्लाई के लिए, तो इन पांचों में से कोई भी खरीद सकते हो अपने बजट के हिसाब से। क्वालिटी बहुत अच्छी है, परफॉर्मेंस सभी की बहुत अच्छी है, हमने खुद टेस्ट की है, तो यानी कि टेस्टेड एंड ट्राइड प्रोडक्ट है जो आपको बताए जा रहे हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करते जाइएगा और अगर आप इन पांचों इंस्टेंट गीजर्स में से कोई भी गीजर यूज करते हैं तो अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर कीजिएगा इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में। तो चलिए मिलेंगे किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस यू दोस्तों।